दोस्तों, आज हम एक बार फिर से रीजनिंग की एक अति महत्वपूर्ण क्लास के बारे में देखने वाले हैं। तो आप लोग पिछले पार्ट्स को भी जा करके देखिएगा, एग्जाम से रिलेटेड बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पिछले पार्ट्स में कवर किए गए हैं। आज दोस्तों हम रीजनिंग को एक बार फिर से बहुत ही बेसिक लेवल से शॉर्ट ट्रिक के माध्यम से सॉल्व करने का प्रयास करेंगे। साथियों, आज की इस क्लास में पंद्रह अति महत्वपूर्ण रीजनिंग के पिछले वर्षों के क्वेश्चन रहेंगे जो निरंतर विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं में आपके बार-बार पूछे जाते हैं। आज किस प्रकार से प्रश्नों का अध्ययन करेंगे तो देखिए यहाँ पर आपके सामने सबसे पहले क्वेश्चन नंबर, आज का पहला प्रश्न क्वेश्चन नंबर एक कहा है, उस विकल्प का चयन करें जो तीसरे शब्द से उसी तरह से संबंधित है जैसे दूसरा शब्द पहले शब्द से संबंधित है। देखिए दोस्तों, अगर बात करें इस प्रश्न में तो पहला शब्द अध्याय कहा है किताब से संबंधित है, तो हैंडल किससे संबंधित हो जाएगा। दोस्तों अगर हम बात करें इस प्रश्न की तो अध्याय जो किताब होती है, किताब जो होती है इसमें क्या होता है, इसमें दोस्तों किताब में जो चैप्टर होते हैं यानी कि किताब अध्याय से मिलकर बनती है। क्या कह सकते हैं, किताब अध्याय से मिलकर बन सकती है, बनती है। ठीक है, जब कई सारे अध्याय मिलेंगे तो उसको एक संग्रहित करके सभी अध्यायों को किताब में जोड़ दिया जाएगा। उसी प्रकार अगर हैंडल की बात करें तो हैंडल क्या ब्रेक में होता है, क्या साइकिल में होता है, क्या पैडल में होता है या फिर गोल में होता है। तो दोस्तों आप लोग अच्छे से याद रखेंगे इस प्रश्न का सही उत्तर ऑप्शन नंबर दो साइकिल हो जाएगा। देखिए आप लोग, आप लोगों ने चलाई होगी, हमने भी साइकिल चलाई है, जो आगे पकड़ के जो चलाया जाता है साइकिल को जिस, जिसके माध्यम से, तो वो हैंडल कहलाता है। ठीक है, इसको आप लोग अच्छे से याद रखेंगे। चलते हैं दोस्तों आज के दूसरे क्वेश्चन की तरफ। दूसरा क्वेश्चन ब्लड रिलेशन का एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें दोस्तों हमें बताना है, कहा है कपिल रजत का भतीजा है, निशा रजत की माँ है और रमेश के केवल दो बच्चे रजत और नीलेश हैं, नीलेश का कपिल से क्या संबंध है। तो दोस्तों सबसे पहले कहा कि कपिल रजत का भतीजा है, जो रजत है तो हम रजत को यहाँ पर रखेंगे। किसको रखेंगे? सबसे पहले मैं दोस्तों बनाऊंगा रजत को। किसको? रजत को बनाऊंगा। और जो रजत है, रजत का भतीजा कौन है, तो आप कहेंगे कपिल है, सॉरी कपिल है। तो रजत एक लड़का है, यहाँ पर बताया गया है, क्योंकि रजत कैसे नाम होते हैं, एक लड़के के नाम होते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर रजत का एक भाई बनेगा। क्या बनेगा? याद रखेंगे, रजत का एक प्यारे दोस्तों भाई बनेगा। और जब इस भाई का लड़का होगा जिसका नाम है कपिल, क्या नाम है? आप कहेंगे सर कपिल नाम है, और तभी तो बनेगा ये रजत का भतीजा कपिल। तो आप कहेंगे बिल्कुल सर कपिल एक लड़का हो जाएगा। कहा है निशा रजत की माँ है। निशा कौन है? रजत की माँ है। तो दोस्तों रजत की माँ कैसे बनाएंगे? यहाँ पर रजत के ऊपर रजत की मम्मी जी बनानी पड़ेगी, तो रजत के ऊपर वाली पीढ़ी में यहाँ पर कौन आएंगी? निशा जी आएंगी, क्योंकि ये क्या है, रजत की माँ है। तो निशा को यहाँ पर बना देंगे, ये एक औरत है तो इनके लिए क्या लगा देंगे, माइनस लगा देंगे। इसके बाद दोस्तों कहा है रमेश के केवल दो बच्चे हैं, रजत और नीलेश।
रमेश के केवल दो बच्चे हैं, एक रजत है एक नीलेश है। तो गौर से समझना है, निशा का अगर मैं पति बना दूं किसको, रमेश को, अगर मैं निशा का पति बना दूं रमेश को तो रमेश के दो बच्चे हो जाएंगे। कौन? रमेश के दो बच्चे हो जाएंगे, एक रजत हो जाएगा, एक दूसरा कौन हो जाएगा, नीलेश हो जाएगा, ठीक है, नीलेश। तो इस तरह से ये बन जाएगा हमारा। तो कहा है नीलेश का कपिल से क्या संबंध है, नीलेश का कपिल से, तो से किसके साथ लगा है? आप कहेंगे सर से लगा है कपिल के साथ। तो कपिल नीलेश को क्या कहेगा? कपिल कहेगा ये मेरे कौन है, पप्पा जी हैं। प्यारे दोस्तों क्या हो जाएंगे, पिताजी। इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक में दे रखा है, ऑप्शन नंबर एक इसका सही उत्तर है, इसको आप लोग अच्छे से याद रखेंगे। बढ़ते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ। आज का दोस्तों तीसरे नंबर का प्रश्न हमारे सामने है। कहा है दोस्तों यदि चौंतीस स्टार पंद्रह को चार सौ पचानवे लिखा जाता है, तैंतालीस स्टार बारह को पाँच सौ चार लिखा जाता है, तो अंठानवे स्टार सत्रह का कोड क्या होगा, हमें ये बताना है। देखिए दोस्तों चौंतीस स्टार पंद्रह को चार सौ पचानवे कैसे लिखा गया है, तो हम लिखेंगे चौंतीस मल्टीप्लाई पंद्रह, ठीक है, इस तरह से करेंगे तो पंद्रह चौके हो जाएगा हमारा साठ और पंद्रह तिया कितना, पैंतालीस में छः जोड़ेंगे तो इक्यावन, मतलब पाँच सौ दस। और दोस्तों जब ये मल्टीप्लाई होगा तो इसी पंद्रह को इसमें से हम घटा देंगे, ठीक है। पहले हमने चौंतीस में पंद्रह का मल्टीप्लाई किया तो फिर उसी पंद्रह को घटा दिया तो दोस्तों हमारा चार सौ पचानवे आ जाएगा। अब देखिए सेम लॉजिक की बात करते हैं आगे, तैंतालीस मल्टीप्लाई बारह क्या करेंगे दोस्तों, हम करेंगे तैंतालीस, तैंतालीस में मल्टीप्लाई बारह, तो तैंतालीस मल्टीप्लाई बारह करेंगे तो बारह तिया छत्तीस, बारह चौके अड़तालीस, तीन इक्यावन, पाँच सौ सोलह। अब दोस्तों इसी पाँच सौ सोलह में इसी बारह को घटा देंगे, जिससे गुणा किया था उसी को हम घटा देंगे तो दोस्तों हमारा कितना बचेगा, आप कहेंगे सर पाँच सौ चार बचेगा। अब सेम लॉजिक का प्रयोग करेंगे, सेम लॉजिक का प्रयोग करेंगे, क्या करेंगे, अंठानवे मल्टीप्लाई सेवनटीन यानी कि सत्रह, तो सत्रह अट्ठे सत्रह अट्ठे एक सौ छत्तीस, हासिल आई कितनी तेरह, सत्रह नवैया के एक सौ तिरपन, एक सौ तिरपन में तेरह जुड़ेगा तो आप कहेंगे सर एक सौ तिरपन में जब तेरह जुड़ेगा तो हमारा हो जाएगा एक सौ छाछठ, कितना हो जाएगा एक सौ छाछठ। देखिए जिससे गुणा किया था उसी को अब हमें घटाना है तो इसमें से सत्रह घटा देंगे। आप कहेंगे सोलह सौ छाछठ में जब सत्रह घटाएंगे तो सोलह में से सात जाएगा तो नौ बचेगा और यहाँ पर दो हो जाएगा तो चार बचेगा और आगे सोलह सौ उनचास। तो क्वेश्चन मार्क के स्थान पर दोस्तों जो नंबर आएगा वो होगा सोलह सौ उनचास। सोलह सौ उनचास प्यारे दोस्तों ऑप्शन नंबर एक में दे रखा है, यही इसका सही उत्तर है, इसको आप लोग अच्छे से याद रखेंगे। बढ़ते हैं आज के क्वेश्चन नंबर चार की तरफ। क्वेश्चन नंबर चार हमसे कहा गया है निम्नलिखित चार शब्दों में से किन्हीं तीन शब्द किसी न प्रकार से समान है, किसी न किसी प्रकार से समान है, एक शब्द असमान है, असमान शब्द का चयन करिए। तो दोस्तों अगर इस प्रश्न की बात करेंगे हम, पूछताछ करना, विचार करना, खोजना और जांचना, चार हमारे पास विकल्प हैं, तो इसमें सबसे विषम क्या होगा। देखिए पूछताछ करना, अगर हम बात करेंगे पूछताछ करना की, अगर बात करेंगे खोजना की, ठीक है, अगर बात करेंगे जांचना की, तो ये तीनों के तीनों क्या हैं, एक दूसरे के पर्यायवाची हैं।
ये जो तीनों हमें ऑप्शन दे रखे हैं, ये तीनों क्या हैं, एक दूसरे के क्या हैं, पर्यायवाची है, ठीक है, पर्याय है, ठीक है। इस तरह से कह सकते हैं एक दूसरे के क्या है, तीनों के तीनों विकल्प पर्याय हैं। जबकि विचार करना की अगर आप बात करेंगे तो विचार करना इसका पर्यायवाची नहीं होता है, तो ये आपका विषम उत्तर है, यानी कि असमान है। पूछेंगे, मान लीजिए आप एक छोटी सी मेरी बात समझिए, कोई आपका बच्चा मेले में खो जाता है, कोई माँ मेले के साथ अपने बच्चे को लेके गई मेला देखने, तो उसमें कोई बच्चा खो जाता है तो माँ क्या करेगी, किसी ना किसी से पूछताछ करेगी, पूछताछ जब नहीं पता चलेगी तो खोजेगी, खोजने के बाद फिर जांच करेगी, ठीक है, अगर कोई बच्चा दूसरा मिलता है तो उसको पकड़ के जांच करेगी, तो ये एक दूसरे क्या हो जाते हैं, पर्यायवाची। जबकि विचार करना कहीं भी इसका पर्यायवाची नहीं बनता है, तो विषम उत्तर है। बढ़ते हैं आज के पांचवें नंबर प्रश्न की तरफ। पांचवा नंबर प्रश्न भी एक अच्छा प्रश्न है। इसके बारे में कहा, एक ग्रामीण पूर्व की ओर तीन किलोमीटर चलता है, पर दक्षिण की तरफ मुड़ जाता है, आगे डेढ़ किलोमीटर जाता है, फिर कह रहा है फिर पूर्व की दिशा में मुड़ जाता है और आगे दो किलोमीटर तक जाता है, फिर अपने बाईं ओर मुड़ता है और आगे डेढ़ किलोमीटर तक चलता है। अपनी प्रारंभिक स्थिति के संबंध में वह कहाँ स्थित है, ये हमें बताना है। तो दोस्तों इसके लिए एक अच्छा सा कलर लेंगे। तो सबसे पहले कहा है एक व्यक्ति है, एक ग्रामीण है जो पूर्व की दिशा में तीन किलोमीटर की यात्रा तय करता है। तो सबसे पहले एक ग्रामीण को मैं इस तरह से तीन किलोमीटर की यात्रा पर भेजूंगा पूर्व की दिशा में, और हमेशा हम इस तरह से प्लस बना लेंगे जब भी हमें दिशाओं का अनुभव ना हो। तो आपके सीधे हाथ की तरफ उत्तर, सॉरी माफी चाहेंगे, सीधे हाथ की तरफ पूर्व और उल्टे हाथ की तरफ पश्चिम, आपके नीचे की तरफ साउथ और ऊपर की तरफ क्या हो जाएगी, नॉर्थ हो जाएगी, इसको याद रखेंगे। तो यहाँ पर तीन किलोमीटर एक व्यक्ति गया है, ठीक है, एक व्यक्ति गया है तीन किलोमीटर पूर्व में, कहा है अब वह दक्षिण की दिशा में मुड़ गया और डेढ़ किलोमीटर की यात्रा तय की। तो ये दोस्तों जो यात्रा बनेगी ये हमारी वन पॉइंट फाइव किलोमीटर हो जाएगी। इसके बाद कहा है आगे वह दो किलोमीटर की दूरी कहाँ पर, पूर्व दिशा में फिर से तय करता है, तो फिर से पूर्व दिशा में मुड़ेगा और इस बार उसने कितनी दूरी तय की है, तो आप कहेंगे सर इस बार उसने दो किलोमीटर की दूरी तय की है, ठीक है, ये दो किलोमीटर हो जाएगी और पीछे ये डेढ़ थी, ठीक है। इसके बाद कहा है आगे वह बाईं ओर मुड़ जाता है, फिर वह बाईं ओर मुड़ जाता है। अब देखिए मैं अगर बात करूं इस प्रश्न की, अब वह व्यक्ति कहाँ पर आ चुका है, ग्रामीण यहाँ पर। अब इसका मुख जो है वो पूर्व दिशा में है और उसे अगर बाईं ओर मुड़ना है तो वो ऊपर की ओर जाएगा। कहाँ पर जाएगा प्यारे दोस्तों, ऊपर की ओर जाएगा, ठीक है, कहाँ पर, ऊपर की ओर जाएगा और ऊपर की ओर उसने जो दूरी तय की है वो डेढ़ किलोमीटर, ठीक है। इस तरह से याद रखेंगे, इस तरह से याद रखेंगे। अब कहा है प्रारंभ की स्थिति में के संबंध में वह अब कहाँ पर स्थित है, तो ये हमारा कुछ डॉट डॉट करके इस तरह से पूरा कर लेगा, ठीक है। इस तरह से जब पूरा कर लेगा तो अब प्रारंभ से ये बिंदु बताना है कितने दूर है। तीन किलोमीटर यहाँ पर था और दो किलोमीटर यहाँ पर, क्यों, क्योंकि ये नीचे का दो है तो ऊपर का भी दो हो जाएगा, तो तीन दो पाँच कितना हो जाएगा दोस्तों, पहली बात तो पाँच किलोमीटर हो जाएगा। फिर क्या कहा है, फिर कहा है कि प्रारंभ की स्थिति से, तो प्रारंभ की स्थिति मतलब यहाँ से किस दिशा में है, तो पूर्व की दिशा में पाँच किलोमीटर है, ऑप्शन नंबर एक में दे रखा है। ऑप्शन नंबर एक प्यारे दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा, याद रखेंगे। बढ़ते हैं आज के क्वेश्चन नंबर छह की तरफ। क्वेश्चन नंबर छह भी एक सीरीज का बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसको आप लोग अच्छे से याद रखेंगे। देखिए इस सीरीज के प्रश्न को सबसे पहले लिख लेते हैं हम, इसमें हमें लुप्त पद ज्ञात करना है, ठीक है। तो इसको हम लिखेंगे तीन, तीन के बाद क्या लिखेंगे चौदह, चौदह के बाद लिखेंगे प्यारे दोस्तों उनतीस, ठीक है। उनतीस के बाद लिखेंगे अड़तीस, ठीक है, अड़तीस हो जाएगा। अड़तीस के बाद क्या लिखेंगे इक्यावन लिखेंगे, इक्यावन हो जाएगा। इक्यावन के बाद हम लिखेंगे दोस्तों अट्ठावन, ठीक है, अट्ठावन लिख देंगे। अट्ठावन के बाद हम लिखेंगे उनसत्तर यानी कि उनहत्तर, और क्वेश्चन मार्क के स्थान पर बताना है कि इसमें क्या आएगा।
देखिए जब भी ऐसा क्वेश्चन आए, एक नंबर बड़ा फिर छोटा फिर बड़ा फिर छोटा ऐसा मिले, तो आपको याद रखना है इसमें क्या करना है, आपको अल्टरनेट काउंट करना है। क्या करना है दोस्तों, आपको अल्टरनेट काउंट करना है। तो मैं अगर इसके अल्टरनेट की बात करता हूँ, अगर मैं अल्टरनेट की बात करता हूँ तो यहाँ पर प्लस छब्बीस हुआ है, गौर से समझेंगे, प्लस छब्बीस हुआ है। उसके बाद देखिए यहाँ पर अगर फिर से काउंट करेंगे तो कितना हो जाएगा, यहाँ पर अगर काउंट करेंगे आप लोग तो उनतीस में इक्यावन होना है, तो इक्यावन में से हम उनतीस घटा लेते हैं, तो आप कहेंगे वहाँ पर एक बचेगा दो बचेगा यहाँ पर, तो मतलब यहाँ पर दोस्तों हमारा बाईस का अंतर हो जाएगा। कितने का, यहाँ पर प्लस बाईस हो जाएगा। उसके बाद फिर अल्टरनेट जोड़ेंगे, फिर अल्टरनेट जोड़ेंगे तो यहाँ पर इक्यावन से उनसत्तर हुआ यानी उनहत्तर हुआ है, तो ये यहाँ पर हमारा अठारह जुड़ा है। कितना जुड़ा है, अठारह जुड़ा है। तो पहले प्लस छब्बीस फिर बाईस और अठारह, मतलब इन दोनों के बीच का जो अंतर बन रहा है, नीचे नीचे जो अंतर बन रहा है पहले माइनस चार हुआ है, फिर इस अंतर में माइनस चार हुआ है, ठीक है, इस तरह से समझेंगे। इसी प्रकार अब ऊपर लॉजिक को पता करते हैं, ऊपर के लॉजिक को पता करेंगे तो अल्टरनेट, अल्टरनेट मैंने बताया था, तो अल्टरनेट चेक करेंगे आप लोग, ठीक है। अल्टरनेट कितने का अंतर बनेगा, चौदह और अड़तीस, चौदह और अड़तीस में कितने का है, बीस चार चौबीस का अंतर है। कितने का, बीस चार चौबीस का, तो मतलब यहाँ पर प्लस चौबीस हुआ है। उसके बाद अड़तीस से क्या हुआ है, अट्ठावन हुआ है। तो दोस्तों इस बार भी क्या हुआ है, अब की बार में प्लस बीस हुआ है। तो अगला वाला नंबर क्वेश्चन मार्क के स्थान पर क्या आना चाहिए, यही तो बताना है। आप कहेंगे सर देखिए नीचे माइनस चार माइनस चार हुआ था, मैं कहाँ पर बता रहा हूँ, यहाँ पर इनका अंतर अगर चार हुआ है ये वाला, तो ऊपर वाला भी तो अंतर चार ही बच रहा है। चौबीस में से चार जाएगा माइनस का तो बीस बचेगा, और बीस में से अगर ये वाला चार चला जाएगा, यहाँ पर ये चार चला जाएगा तो हमारा क्या बचेगा, अठारह बचेगा। तो इसमें दोस्तों क्या होना चाहिए, इसमें होना चाहिए हमारा प्लस का अठारह, और अगर हम अट्ठावन में अठारह जोड़ देंगे तो आप लोग जल्दी कीजिए, अट्ठावन में हमें क्या जोड़ना है, एक मिनट, अठारह नहीं सोलह करेंगे। यहाँ पर जब माइनस चार करेंगे बीस में से तो क्या बचेगा, सोलह बचेगा, और अट्ठावन में सोलह जोड़ेंगे, जल्दी से जोड़ लेते हैं, अट्ठावन, अट्ठावन प्लस सोलह, आठ छः चौदह, छः एक सात, ठीक है, चौहत्तर, मतलब क्या आएगा क्वेश्चन मार्क के स्थान पर आपका दोस्तों ऑप्शन नंबर एक क्या आ जाएगा, सेवेंटी फोर आ जाएगा। ठीक है, हमने इसको अंतर से चेक किया है और मैं उम्मीद करता हूं अब इस प्रश्न को आप अच्छे से समझ गए होंगे। ठीक है, बढ़ते हैं आज के अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर सात। क्वेश्चन नंबर सात में हमसे कहा है यदि एक निश्चित कोड भाषा में अर्थ का एक कोड दिया गया है कुछ नंबरों में और ऑर्बिट का हमें कोड बताना है, ऑर्बिट का कोड बताना है, क्या आप बता सकते हैं? चलिए इसके लिए एक कलर का यूज करते हैं। तो लिखा गया है अर्थ, क्या लिखा है? तो दोस्तों सबसे पहले E A R T H, E A R T H लिखा गया है। देखिए यहाँ पर जो कोडिंग हुई है बहुत प्यारी सी कोडिंग हुई है, इसको आपको समझना है। देखिए यहाँ पर क्या है, आठ बीस अठारह पंद्रह, आठ बीस अठारह पंद्रह कैसे हुई है? ये आठ इसका स्थान होता है, बीस टी का स्थान होता है, ठीक है, अठारह आर का स्थान होता है, ए का स्थान एक होता है और यहाँ पर ई का स्थान पाँच होता है, ठीक है, इसको याद रखेंगे। मतलब किया क्या गया है, यहाँ पर जो पीछे के नंबर दे रखे थे उनकी प्लेस वैल्यू आगे से दे रखी है।
पीछे के जो नंबर है उनकी प्लेस वैल्यू आगे से दे रखी है, तो इसी प्रकार से इस ऑर्बिट को सॉल्व कर लेंगे। O R B I T, ठीक है, क्या हो जाएगा? O R B I T. तो टी कितने पर होता है? ट्वेंटी पर, मतलब बीस नंबर विकल्प से इसकी शुरुआत होनी चाहिए। तो ये गलत हो गया, ये गलत हो गया, ये गलत हो गया। एकमात्र ऑप्शन है इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? आप कहेंगे सर ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा। इसको आप लोग अच्छे से याद रखेंगे, ठीक है। लास्ट में चाहो तो चेक कर लो, वो कितने पर होता है? पंद्रह पर। देखो लास्ट में पंद्रह भी दे रखा है यहाँ पर। तो इस तरह से यही इसका सही उत्तर है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर आठ है। क्वेश्चन नंबर आठ में कहा है कुछ मेज कुर्सियां हैं। कथन निष्कर्ष का अच्छा सा प्रश्न है। तो सबसे पहले कुछ मेज क्या करेंगे? सबसे पहले कुछ मेज इस तरह से बनाएंगे, कुछ मेज यहाँ पर लिखेंगे कुछ मेज, ठीक है। ये मेज जो है इनका कुछ पार्ट, इस मेज का कुछ पार्ट प्यारे दोस्तों क्या हो जाएगा? कुर्सी हो जाएगा। तो इतना इतना सा मेज का जो पार्ट है ये हमारा क्या हो जाएगा? कुर्सी हो जाएगा। इसको याद रखेंगे, ठीक है। उसके बाद कहा है कुछ कुर्सियां बिस्तर हैं। दोस्तों अभी भी नहीं रुका है, इसने कहा है कि कुछ कुर्सियां, मतलब कुर्सियों का जो कुछ पार्ट है, ये वाला सा पार्ट, ये वाला पार्ट क्या हो जाएगा कुर्सियों का, ये हो जाएगा दोस्तों बिस्तर। क्या हो जाएगा? बिस्तर हो जाएगा। इस तरह से आप लोग अच्छे से याद रखेंगे। तो यहाँ पर हमने इसको बिस्तर बता दिया है। उसके बाद दोस्तों इसने कहा है, उसके बाद इसने कहा है कि सभी बिस्तर सामान हैं। जितना भी बिस्तर का पार्ट है प्यारे दोस्तों वो क्या है? पूरा का पूरा सामान है। क्या है? पूरा का पूरा सामान है। इसको आप लोग अच्छे से याद रखेंगे। तो चलिए बनाते हैं, अब निष्कर्ष को सॉल्व करते हैं किस तरह से इसके निष्कर्ष निकलेंगे, ठीक है। निष्कर्ष नंबर एक कहा है कुछ कुर्सियां सामान हैं। क्या कुछ कुर्सी, ये आपका सर्कल इससे संबंध बना रहा है सामान से? तो आप कहेंगे बिल्कुल सर, अगर बिस्तर का संबंध कुर्सी से बन रहा है तो सामान का भी बन जाएगा। तो ये वाला जो निष्कर्ष निकल रहा है ये हमारा क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों कहा है कुछ सामान बिस्तर नहीं है, कुछ सामान बिस्तर नहीं है। गौर से समझना है, कुछ सामान क्या है? बिस्तर नहीं है। तो देखिए कुछ सामान क्या नहीं है? बिस्तर नहीं है। तो कुछ सामान बिल्कुल बिस्तर नहीं है। ये हमारा निष्कर्ष निकल के आएगा। ये निष्कर्ष निकल के आएगा कैसे, गौर से समझना है आपको। कहा है कुछ सामान, मतलब ये जो इतना इतना सा सामान का पार्ट है, इतना इतना सा सामान का पार्ट है, ये कुछ सामान क्या नहीं है? आप कहेंगे बिस्तर नहीं है, ठीक है। ये आपका सामान बिस्तर नहीं है, तो मतलब ये सही हो सकता है। लेकिन दोस्तों ऐसा हम बना सकते हैं क्या? हम ऐसा बना सकते हैं? तो कहेंगे बिल्कुल बना सकते हैं। मतलब दोनों के दोनों निष्कर्ष यहाँ पर अनुसरण करते हैं। तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर बनेगा निष्कर्ष नंबर एक और दो, दोनों अनुसरण करते हैं, दोनों के दोनों निष्कर्ष अनुसरण कर रहे हैं। आप लोग इसको अच्छे से याद रखेंगे। देखिए इतना इतना सा जो सामान का पार्ट है ये कहीं बिस्तर बन रहा है, आप कहेंगे नहीं बन रहा है, तो ये हमारा सही उत्तर है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ। क्वेश्चन नंबर नाइन एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको भी याद रखेंगे। ये क्वेश्चन है आपका सेटिंग अरेंजमेंट का। दोस्तों कहा कि एक कक्षा में सीना का क्रमांक, सीना का अनुक्रमांक शीर्ष से आठवां है। तो एक कक्षा है उसमें जो सीना है, मैं सबसे पहले एक कक्षा को बनाऊंगा। यहाँ पर मान लीजिए ये आपकी एक कक्षा है, इस कक्षा में शीर्ष से कोई लड़की है जिसका नाम है एस फोर सीना, ठीक है। क्या नाम है, यहाँ पर बना देता हूँ सीना को, मैं एक कलर ले लेता हूँ अच्छा सा, ठीक है। यहाँ पर एस फोर जो सीना है इसका ये जो स्थान है ये दोस्तों हमारा आठवां स्थान है शीर्ष से। और कहा है सुस्मित, सुस्मित अनुक्रमांक नीचे से ग्यारहवां है। सुस्मित जो है, जो सुस्मित नाम का लड़का है उसका जो अनुक्रमांक है, सुस्मित नाम के लड़के का जो अनुक्रमांक है वो नीचे से कौन सा है? आप कहेंगे सर यहाँ पर हो जाएगा, पहले तो सीना थी, इसके बाद सुस्मित, एस यू लिख देते हैं इसको, ठीक है, क्या लिख देंगे? एस यू लिख देंगे, और नीचे से इसका स्थान ग्यारहवां है। कहा यदि उनके बीच में नौ छात्र हैं, यदि इन दोनों के बीच में, प्यारे दोस्तों गौर से आप एक बात समझ जाएंगे तो मजा आ जाएगा, ठीक है। यदि मैं बात करूं इन दोनों की, इन दोनों की अगर मैं बात करता हूं, गौर से समझना है, सुस्मित और सीना दोनों की अगर मैं बात करता हूं, इनके बीच में कितने बच्चे हैं? नौ बच्चे हैं। तो दोस्तों कहा है कि कक्षा में कितने बच्चे हैं, तो हमें क्या करना है, देखो आठवां स्थान सुस्मित का था, नौ इनके बीच में लड़के थे, नीचे से ग्यारहवां आपका किसका, ये सुस्मित था, ये सीना थी, ठीक है। तो सीना शीर्ष से आठ थी, बीच में नौ लड़के थे, नीचे से सुस्मित ग्यारहवां था, तीनों को आपस में जोड़ देंगे तो ग्यारह नौ बीस आठ अट्ठाईस, ग्यारह नौ बीस आठ अट्ठाईस टोटल जो स्टूडेंट की संख्या आएगी प्यारे मित्रों वो हमारी अट्ठाईस आ जाएगी, इसको याद रखेंगे, ठीक है। कुछ नहीं करना था, पहली जो क्रमांक आठ दे रखा है, बीच के नौ छात्र, नीचे के ग्यारह, तो दो तीनों को आपस में जोड़ देना है, अट्ठाईस सही उत्तर है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर टेन, एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको भी याद रखेंगे। कहा है दोस्तों अगर ये जो कहा है दिए गए पैटर्न को ध्यानपूर्वक अध्ययन करें और उस संख्या का चयन करें जो प्रश्न चिन्ह की जगह पर आ सकती है। तो दोस्तों चार ऑप्शन है और प्रश्न चिन्ह के स्थान ये दे रखा है प्रश्न चिन्ह, इसके स्थान पर बताना है कि ऐसी कौन सी संख्या होगी जो यहाँ पर आएगी। तो सबसे पहले मैं अगर बात करूं इस प्रश्न की, इस प्रश्न को कैसे सॉल्व करते हैं, जब भी ऐसा क्वेश्चन आता है या तो हम लेफ्ट टू राइट सॉल्व करते हैं या तो अप टू डाउन सॉल्व करते हैं। और एक बात हमेशा याद रखते हैं कि बड़ी संख्या की तरफ, जहां पर बड़ी संख्या दे रखी है उसी तरफ सॉल्व करते हैं। देखो बड़ी संख्या नीचे की ओर इस बार सारी की सारी दे रखी है तो अप टू डाउन सॉल्व करेंगे। हमेशा याद रखना है बड़ी संख्या की ओर अगर आप सॉल्व करेंगे तो आपका प्रश्न हंड्रेड परसेंट सही उत्तर बनेगा, ठीक है। तो इस तरह से हम इसको सॉल्व करेंगे। और इसके लॉजिक की अगर चर्चा करें तो यहाँ पर पहले वाले को मैं सॉल्व करके बताता हूँ। इनमें करना है आपको बयालीस, आपको क्या करना है बयालीस, बयालीस के बाद में दोस्तों गुणा करना है कितने का, अठारह का, और उसके साथ में डिवाइड कर देना है तीन का, ठीक है। गौर से समझना है, मैं जो कर रहा हूँ उसको आप समझ जाएंगे तो आपका प्रश्न अच्छे से सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद दूसरे वाले की बात करें तो देखिए यहाँ पर लिखा है सैंतीस, सैंतीस के बाद में है दोस्तों गुणा में चौबीस और बटे में है प्यारे दोस्तों तीन, ये अपने मन से दोनों में लगाया है, ये कहीं सवाल में नहीं दे रखा है, ठीक है। इसी प्रकार, इसी प्रकार अब लॉजिक का प्रयोग करेंगे तो हमारा सही उत्तर क्या बनेगा, तो क्वेश्चन मार्क मल्टीप्लाई छत्तीस, ठीक है, मल्टीप्लाई छत्तीस बटे में कितना आएगा, बटे में तीन आएगा और बराबर में दोस्तों हमें पता है कि पाँच सौ चालीस आ रहा है, ठीक है। ये बताना है, क्या बता सकते हैं, चलिए बताते हैं। देखो सबसे पहले अगर मैं बात करूं इस लॉजिक की तो तीन से काटेंगे, तिछंग अठारह, क्या हो जाएगा, तिछंग अठारह और छः का मल्टीप्लाई करेंगे बयालीस में तो छः दूनी के बारह, छः चौके चौबीस, एक पच्चीस, देखो ये दो सौ बावन आ गया, ये आ गया दो सौ बावन आपका, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर काटेंगे तीन अट्ठे चौबीस, ठीक है, तीन अट्ठे चौबीस तो आठ सते छप्पन, आठ तिया चौबीस, पाँच उनतीस, मतलब दो सौ छियानवे। देखो ये आ गया हमारा दो सौ छियानवे, ठीक है, आ गया ना दो सौ छियानवे।
इसके बाद अब बात करते हैं इस वाले की, तो तीन से अगर हम इसको काट दें तो बारह हो जाएगा, और अगर क्वेश्चन मार्क मल्टीप्लाई बारह, क्वेश्चन मार्क मल्टीप्लाई बारह के बराबर में क्या है, पाँच सौ चालीस दे रखा है, तो बारह से सीधा काट देते हैं, बारह चौके अड़तालीस बचेगा छः, बारह पंचे साठ मतलब पैंतालीस। तो क्वेश्चन मार्क जो होगा, क्वेश्चन मार्क के स्थान पर प्यारे दोस्तों क्या आ जाएगा, पैंतालीस आ जाएगा, याद रखेंगे। तो पैंतालीस ऑप्शन नंबर दो में दे रखा है, तो इस मैट्रिक्स का जो सही उत्तर बनेगा वो हमारा पैंतालीस बनेगा, इसको आप लोग अच्छे से याद रखेंगे। चलिए बढ़ते हैं दोस्तों आज के अगले प्रश्न क्वेश्चन नंबर ग्यारह की तरफ। क्वेश्चन नंबर ग्यारह कहा है, निम्नलिखित शब्दों में एक तार्किक तार्किक रूप में छोटे से बड़े क्रम में व्यवस्थित करें। यहाँ पर आपको पांच शब्द दिए गए हैं मित्रों, यहाँ पर आपको पांच शब्द दिए गए हैं, छोटे से छोटा फिर बड़े से बड़ा, मतलब इन सभी शब्दों को साइज के अनुसार आरोही क्रम में लिखना है, छोटे से बड़े क्रम में लिखना है, ठीक है, याद रखेंगे। तो देखिए मगरमच्छ, छिपकली, व्हेल, घरेलू मक्खी और बंदर, इनमें सबसे पहले क्या आएगा? तो अगर मैं बात करूं सबसे छोटे की, तो सबसे छोटी जो आकार में होती है वो हमारी घरेलू मक्खी होती है, मतलब चौथा वाला पहले स्थान पर आना चाहिए, ठीक है। इसके बाद देखेंगे तो व्हेल, व्हेल मतलब सबसे बड़ा जानवर है इन सभी ऑप्शन में, तो अंत में हमारा तीन आना चाहिए, तो चार से शुरुआत अंत में तीन, तो ये ऑप्शन गलत हो गया। उसके बाद ये वाला ऑप्शन गलत हो गया। ऑप्शन एलिमिनेट भी करना सीख जाइए तो आपका एग्जाम में समय बच जाएगा। घरेलू मक्खी के बाद अगर हम देखेंगे मित्रों, अगर हम घरेलू मक्खी के बाद देखेंगे तो दोस्तों या तो यहाँ पर पांच है या तो दो है, तो पांच में बंदर दे रखा है, एक में छिपकली दे रखा है। आप बताइए छिपकली बड़ी होती है कि बंदर? आप कहेंगे सर जो बंदर होता है वो बड़ा होता है, मतलब बाद में आएगा, तो छिपकली चार के बाद दो आ जाना चाहिए। चार के बाद दो को आप देखेंगे तो चार के बाद दोस्तों दो ऑप्शन नंबर एक में दे रखा है, ऑप्शन नंबर एक इस प्रश्न का सही उत्तर है, याद रखेंगे। चार के बाद दो, दो के बाद पांच, पांच के बाद एक, ठीक है, इसको याद रखेंगे। बढ़ते हैं आज के अगले प्रश्न क्वेश्चन नंबर बारह की तरफ। दोस्तों क्वेश्चन नंबर बारह कहा है कि एक ही पासे में दो अलग अलग स्थितियां दिखाई गई हैं जिसमें छह फलक एक से छह तक संख्यांकित हैं, उस संख्या का चयन करें जो तीन दर्शाने वाले फलक के विपरीत होगी। तो मैंने एक कल आपको ट्रिक बताई थी, यदि आपने पिछली क्लास देखी है। देखिए जो विपरीत सतह होती है, एक बात फिर से समझ लीजिए, जो विपरीत सतह होती हैं वो एक साथ ना तो कभी छिप सकती हैं, गौर से समझना है, विपरीत सतह अगर छिप गई एक साथ तो गलत हो गया, अगर एक साथ विपरीत सतह दिख गई तो ये भी गलत हो गया, ठीक है, ना तो छिपना चाहिए और ना ही दिखना चाहिए। तो तीन के साथ साथ तीन का अपोजिट ही तो पूछा है हमसे दोस्तों, जब हमसे तीन का अपोजिट पूछा है तो तीन के साथ जो भी नंबर हैं, तीन के साथ जो भी नंबर है वो विकल्प नहीं होने चाहिए। तीन के साथ दो है, विकल्प दो नंबर वाला गलत। तीन के साथ पांच है, विकल्प पांच नंबर वाला गलत। तीन के साथ क्या है, एक है, ये देखो तीन के साथ एक दिखाई दे रहा है, मतलब ये वाला भी विकल्प गलत, तो एक वाला विकल्प भी गलत, तो बचा एक ही विकल्प, बचा एक ही विकल्प प्यारे मित्रों, बचा एक विकल्प, तो ऑप्शन नंबर तीन इसका सही उत्तर हो जाएगा, जिसमें तीन के जो अपोजिट बनेगा वो नंबर होगा आपका चार।
तीन के अपोजिट जो नंबर बनेगा प्यारे दोस्तों वो होगा आपका चार। अगर आपको अभी विश्वास नहीं है इस ट्रिक पर तो देखिए मैं सॉल्व करके बताता हूँ। जब भी दो पासे एक जैसे आए तो आपको इनको आपस में अपोजिट रख लेना है। उसके बाद इसको क्लॉक वाइज चलाएंगे तो पाँच आएगा, इसको क्लॉक वाइज चलाएंगे तो एक आएगा, फिर से क्लॉक वाइज चलाएंगे तो यहाँ पर छः आएगा और फिर से क्लॉक वाइज चलाएंगे तो यहाँ पर दो आएगा। अब देखिए संख्या तो एक से छः तक थी, तो तीन के अपोजिट कभी तीन आएगा नहीं, तो यहाँ पर तीन के अपोजिट जो बनेगा वो चार बनेगा। चाहो तो आप उस शॉर्ट ट्रिक से सॉल्व कर लो, चाहो तो ऐसे। बढ़ते हैं आज के अगले प्रश्न की तरफ। क्वेश्चन नंबर तेरह। क्वेश्चन नंबर तेरह में कहा है कि निम्नलिखित आकृति में कुल कितने त्रिभुज स्थित हैं। ये त्रिभुज का क्वेश्चन है और आपको लग रहा होगा कि सर इसमें बहुत सारे ट्रायंगल हैं, मैं कैसे काउंट करूंगा और एग्जाम में समय कैसे बचेगा। तो इसके लिए एक ट्रिक, ठीक है, याद रखेंगे एक ट्रिक, छोटी सी दो बातें सुननी है और आपको ट्रिक के माध्यम से मात्र तीन सेकंड या दो सेकंड में इसका उत्तर आएगा। गौर से समझना है कैसे। देखिए जब भी आपको एक वर्ग दे रखा हो, यानी कि जब भी आपको एक स्क्वायर दे रखा हो और उसके विकर्ण परस्पर एक दूसरे को समद्विभाजित करते हो, इस तरह से उसके विकर्ण एक स्क्वायर दे रखा हो, उसके विकर्ण एक दूसरे को समद्विभाजित करते हो, तो आपको सीधा नंबर दे देना है एक दो तीन चार, ठीक है। इस तरह से हम चार नंबर देंगे, चार नंबर देंगे। बड़ा वाला जो नंबर है उसमें मल्टीप्लाई क्या कर देंगे, दो अपने मन से कर देंगे, कुछ नहीं करना है, मल्टीप्लाई दो कर देना है, तो आठ ट्रायंगल हमें इस आकृति में पता चल जाएंगे। तो ऐसी ही आकृति तो हमें दिखाई दे रही है, ऐसी ही आकृति तो दिखाई दे रही है। गौर से समझो, यहाँ पर गौर से समझो, यही आकृति है दोस्तों, यही वाली तो आकृति है, यही वाली तो आकृति है। इसके विकर्ण आपस में काट रहे हैं, विकर्ण आपस में काट रहे हैं, तो सीधा नंबर एक दो तीन चार, ठीक है, पाँच छः सात आठ, ठीक है, आठ दिए तो आठ आया, मतलब सबसे बड़ा नंबर गुणा दो कितने हो गए सर, सोलह ट्रायंगल। अंदर अंदर की आकृति में कितने ट्रायंगल सर, सोलह ट्रायंगल। इसके बाद क्या इसके अलावा भी ट्रायंगल है? बिल्कुल ट्रायंगल है, सोलह इसका सही उत्तर नहीं है, मतलब ये वाला गलत हो गया। इसके अलावा भी ट्रायंगल है, वो ट्रायंगल आपको समझना है कौन कौन से ट्रायंगल हैं। अगर दोस्तों आप इसको समझ गए, एक मिनट थोड़ा सा समय दीजिए, ठीक है, यहाँ पर अगर आप इसको समझ गए तो आपकी लाइफ झिंगा लाला हो जाएगी, ठीक है। देखो इसके भी विकर्ण बनेंगे, अब ये एक स्क्वायर आया है तो इसके भी तो विकर्ण ये वाले बनेंगे, ये वाले विकर्ण, गौर से समझना है, ये विकर्ण, जब ये विकर्ण इसके भी बनेंगे तो दोस्तों इसको भी तो नंबर देना पड़ेगा, इसको भी नंबर देंगे, और इसको जब नंबर देंगे तो यहाँ पर भी आठ नंबर पड़ेंगे, एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर, पाँच नंबर, छः नंबर, सात नंबर, आठ नंबर। तो यहाँ पर भी आठ आए हैं, मतलब आठ फिर से दो का गुणा, तो सर सोलह फिर आ गया, क्या आ गया सोलह, मतलब सोलह सोलह के दो जोड़ा, सोलह दूनी की बत्तीस। टोटल ट्राइंगल की संख्या कितनी मिलेगी, बत्तीस मिलेगी। ऑप्शन नंबर चार में दे रखी है। इसके अतिरिक्त कोई भी ट्राइंगल नहीं है, इसमें केवल बत्तीस ट्राइंगल स्थित है। कितने सेकंड का था, नंबर देने थे एक दो तीन चार आठ तक, या तो गिनती गिन लो, ठीक है, फिर से आठ तक, दोनों का मल्टीप्लाई, चुटकियों का आंसर था, ठीक है। बढ़ते हैं आज के चौदहवें नंबर प्रश्न की तरफ। चौदहवां नंबर प्रश्न कहा है दोस्तों, दी गई श्रेणी के बीच सर्वश्रेष्ठ संबंध दर्शाने वाले वेन आरेख का चयन कीजिए।
यहाँ पर हमें कुछ शब्द दे रखे हैं, कहा है कि बीमारियां, रतौंधी और कैंसर। तो दोस्तों अगर हम बात करें बीमारियों की, तो एक प्रकार की बीमारी ही तो होती है रतौंधी, रात में दिखाई नहीं देता, और एक प्रकार की बीमारी ही तो होती है कैंसर, जिसका कोई ला इलाज है, मतलब कोई इलाज ही नहीं है। तो आप कहेंगे सबसे पहले एक आरेख बनाएंगे, सबसे पहले दोस्तों एक आरेख बनाएंगे जो हमारा बीमारी को डिनोट करेगा, किसको, बीमारी को। फिर दोस्तों इसके अंतर्गत दो आरेख आएंगे, एक आरेख आएगा जो दोस्तों किसको, रतौंधी को डिनोट करेगा, किसको, रतौंधी को, ठीक है, एक रतौंधी को डिनोट करेगा। उसके बाद एक और सर्कल आएगा जो दोस्तों हमारा किसको, कैंसर को डिनोट करेगा, ठीक है, इस तरह से। तो इस तरह से आकृति बनेगी, मतलब एक सर्कल होना चाहिए, उसके अंदर दो छोटे छोटे से अलग अलग सर्कल। तो ऑप्शन नंबर दो में दे रखे हैं, ये वाला मैच नहीं खा रहा, ये वाला भी मैच नहीं खा रहा और ये वाला भी नहीं। तो दो नंबर का विकल्प इसका सही उत्तर है, इसको याद रखेंगे। बढ़ते हैं आज के पंद्रहवें नंबर प्रश्न की तरफ। पंद्रहवें नंबर प्रश्न में दोस्तों हमसे कहा है का यदि दर्पण उत्तर दिशा में रखा गया है तो दी गई उत्तर आकृतियों में से कौन सी आकृति प्रश्न आकृति का सही प्रतिबिंब है। तो दोस्तों यहाँ पर हमें क्या है, हमें दे रखी हैं दोस्तों चार उत्तर आकृतियां, इनमें बताना है कि उत्तर दिशा में यदि आपका दर्पण रखा है तो इसका सही प्रतिबिंब क्या बनेगा। देखिए अगर मैं बात करूं इसकी, तो ये एक प्रकार से क्या है, आपका दर्पण प्रतिबिंब पूछा है लेकिन बना हुआ जल प्रतिबिंब है, तो इसको पहले ऊपर ले जाना है, इसको ऊपर ले जाना है। तो दोस्तों याद रखेंगे जो भी वस्तु दर्पण के नजदीक है, मैं अगर बात करूं कि ये एक दर्पण रखा है, मैं यहाँ पर एक गेंद रखता हूँ, यहाँ पर एक बॉल रखता हूँ, तो ये जो बॉल जितनी दूर दर्पण के नजदीक होगी यहाँ पर, उतनी ही दूर तो यहाँ पर बनेगी। गौर से समझना है, इतनी बात समझ गए तो आपका क्वेश्चन अच्छे से सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। अगर बॉल की दूरी दर्पण से यहाँ पर बराबर है तो यहाँ पर भी बराबर ही होगी, ठीक है, इसको याद रखेंगे। तो मैं अगर बात करूं यहाँ पर, देखिए यहाँ पर ये क्या है, दर्पण के नजदीक एक शेप दे रखा है, ये जो शेप है ये दर्पण के नजदीक दे रखा है दोस्तों, ये शेप आपका दर्पण के नजदीक है तो ऊपर दर्पण के नजदीक ही तो होना चाहिए। ये वाला शेप हमारा क्या होगा, ऊपर दर्पण के नजदीक बन जाएगा। तो सबसे पहले ये वाला शेप इस तरह से बनेगा। उसके बाद यहाँ से एक कॉर्नर से एक लाइन निकली है इस तरह से, ठीक है, कॉर्नर से एक ऐसी लाइन निकली है, गौर से समझना है यहाँ पर, तो ये शेप गया है, ठीक है, ये वाला शेप गया है, इसको ऊपर ले जाएंगे। इसको अगर आप गौर से इस तरह से उठा के रख दें, दोनों तरफ से उठा के रख दें, इसको गौर से समझना है, ठीक है। अगर इसको आप रख देंगे तो आपकी क्या आकृति बनेगी, तो इसका ना तो लेफ्ट चेंज होगा और ना ही राइट चेंज होगा, ठीक है, क्योंकि ऊपर की ओर जा रहा है, लेफ्ट है तो लेफ्ट ही रहेगा। तो दोस्तों ये लेफ्ट है आपका लेफ्ट ही रहेगा, मतलब ये जो आकृति यहाँ पर आई है वो ऐसे ही बनेगी। तो ये जो आकृति दे रखी है यहाँ पर देखिए, ये आपकी दिशा चेंज कर चुकी है और तीन आकृतियों में दिशा चेंज नहीं हुई है। उसके बाद देखिए, उसके बाद अगर आप देखेंगे, उसके बाद देखेंगे तो यहाँ पर, यहाँ पर क्या है, एक मिनट मैं अगर इसको फिर से बनाऊं तो यहाँ पर गौर से समझना है, इस कॉर्नर से अगर यहाँ पर इस कॉर्नर से टच था तो ऊपर जाकर के इस कॉर्नर से टच हो जाएगा, इस कॉर्नर से टच होगा तो इस तरह से नीचे आएगा, फिर उसके बाद ऐसा बनेगा। तो फिर से समझिए कैसा बनेगा, एक बार फिर से मैं यहाँ पर बनाने का प्रयास करता हूँ। आपका इस तरह से ऊपर जाएगा फिर नीचे जाएगा, ठीक है, इस तरह से ऊपर जाएगा फिर नीचे जाएगा फिर इस तरह से आएगा। तो इस तरह की आकृति कहाँ पर दिखाई दे रही है, ये आकृति उल्टी है, ये आकृति का देखिए कॉर्नर टच नहीं हो रहा है, यहाँ पर हम कॉर्नर से चले हैं तो इसका कॉर्नर टच नहीं है, तो ये वाली भी गलत हो गई, कौन सी, ऑप्शन नंबर चार वाली भी गलत हो गई। अब बची केवल और केवल दो नंबर ऑप्शन की, तो दो नंबर ऑप्शन की इसकी सही उत्तर है, याद रखेंगे। तो सही दर्पण प्रतिबिंब ऑप्शन नंबर दो में दे रखा है।